दोस्तों तुम्हें पता है पिछले वेकेशन में हमारा पूरा परिवार मक्सुटा के मौंटन पर गया था वहाँ हमने बहुत ही टेस्टी खाना खाया हमने खाई धेर सारे स्टीन मश्रूम्स, ग्रिल मश्रूम्स, मश्रूम राइस और मश्रूम सूप वहाँ पर खूफ सारे मश्रूम्स के डिशिस थे, मैं तो सारे खा भी नहीं पाया उन मश्रूम्स को सीधे खेतों से लाया गया था उनका रंग और उनकी खुश्बू तो कमाल की थी तुम लोगों को वहाँ एक बार जरूर जाना चाहिए पर शायद वहाँ पर जाना तुम लोगों के बस की बात नहीं क्योंकि वहाँ जाने में बहुत सारे से लगते हैं इसलिए तुम लोग तो वहाँ पर नहीं जा पाओगे तुम लोग इसी मैदान में खेलते रहना वैसे दोस्तों वहाँ पर जाना सब की किसमत में नहीं होता मेरा मतलब है जैसे की तुम लोग यह कोई नहीं बात नहीं है और सिन्यों की बड़ी-बड़ी बाते सुनकर बड़ा घुस्सा आता है और मुझे जलन होती है ओ हाँ मैं डोरी मॉन से बात करूँगा और मुझे यकीन है कि डोरी मॉन भी अपनी पॉकेट से मश्रूम नहीं निकाल पाएगा वैसे मैं आज तक उस चका कभी नहीं गया तेरको मजाग मत करो मैं वहाँ गया तो मैं जरूर सबसे बड़ी मच्री पकलूँगा इतने उदास क्यों लग रहे हो नो बिता ये नामुम्किन है क्या नामुम्किन है कुछ भी नहीं चलो ठीक है बड़े अजीब लोग है सब क्या बात है डैड डोरे मॉन अब मैं तुम्हें क्या बताऊँ मेरे ओफिस के एक दोस्त ने मुझसे कहा कि मैंने इतनी बड़ी मच्री पकड़ी है मैंने उससे कहा कि वो ऐसे ही डिंगे मार रहा है उसने मुझे सुबूत के तौर पर उस मच्री का फोटो दिखाया उसका कहना है कि वो फिशिंग मुझसे भी अच्छी तरह से कर सकता है उसने मुझे उस मच्री से भी बड़ी मच्री पकड़ कर मेरे बात को समझने की कोशिश कर रहे हो ना उसने मुझे इस बात की चिनोती कैसे दी डाट यह नजदी की एक पिशपॉन है ओहो तुम मेरी बात को समझते क्यों नहीं नवीता बड़ी मचलियां सिर्फ नदी में ही पकड़ी जा सकती है समझे तुम ओ अच्छा मेरे पास जील और नदी तोनों है डाट क्या सच में जड़ा एक मिनट रुकिए मैं आपको अभी दिखाता हूँ मिनियेचर गार्डन सीरीज मांटेन स्ट्रीम आखिर तुम इस मिनियेचर गार्डन से करने क्या वाले हो अभी बताता हूँ दाग, स्विच को ओन करते ही पानी का सर्क्यूलेशन शुरू हो जाता है, जिससे एक माउंटें स्ट्रीम तयार हो जाती है अब मैं इस पानी में छिड़ पूंगा कुछ इंस्टेंट हाचिंग मिनियेच अफ़े शेक्स, जो कुछी देर में हाच हो जाएंगे ये लो अब वक्त हो गया है अब ये फिशिंग के लिए तयार है ठीक है डाग, अब आप भी तयार हो जाए आप अब अपने जूते पहन लीजिए आप तयार है समाज गया तुमने डाड को छोटा कर दिया ता कि वो मिनियेच अ माउंडन स्ट्री में फिशिंग करने जा सकी बिल्कुल सही कहा अफो, ये सब क्या है मैं तो भीग गया हूँ मुझे जला आराम से निजो उतारना था तुमने तो कहा था यहां बहुत सारी मचलिया होंगी जोरी मॉन, तुम किसी सीरीज के बारे में बात कर रहे थे हैं ना? सीरीज के बारे में, ओ हानो बिता क्या इसका मतलब ये है? कि अलग-अलग तरह के बहार होते हैं? तुमने सही कहा अच्छा, कैस तरह की? बताव ना जोरी मॉन रॉक्लाइम्बिंग प्रैक्टिस के लिए रॉकी माउंटेन होते हैं स्कीन तो बढ़ कि स्लोप पर की जाती है और हाइकिंग के लिए बच्चे माउंटेन्स पर जाते हैं सर्वाइवल स्किल्स के लिए भी माउंटेन्स होते हैं और कई तरह के माउंटेंज होते हैं. सुनो, डो, रीमॉन, मैं तुमसे एक बात पूछना चाहता हूँ. क्या कोई मश्रूम का माउंटेंज भी होता है? कहा होता है? सच में? कहो पर हो, मुझे देखना है. नोबिता, रुक्यों, मैं उसे भाण निकाता हूँ. रुक्यों. आरका मच्शू माउंटेंज. यहां तुमें मश्रूम्स मिलेंगे. ये! अब तुम क्या करोगी? अच्छा, सुनो, नोबिता, मैं तुमें बताता हूँ. पहले मुझे मश्रूम के बीच बिखेरने होंगे. इस तरहां. और फिर, हमारी स्पेशल संडे फार्मिंग सेट से हमारे पास कुछ खास चीज है. मिनियेचर सान लॉंचर. और एक ट्यूब में बादल. तुम इनके साथ क्या करोगी? थोड़ा सा सब्र करो. ये देखो. सब तयार है. नोबिता, अब हम लॉंच करने वाले हैं सन. अब हम इसे देंगे काफी सारी धूप और बारिश. और फिर तुम देखना, नोबिता, करीब दस मिन्टों में मश्रूम सुबने शुरू हो जाएंगे. जोड़ी मौन, क्या मैं शिजूका और बागी दोस्तों को बुला लाओं? हाँ, जरूर बुला लाओं, मैं उनने ले आता हूँ. क्या, हम सारे मश्रूम्स तोड़ कर खा सकते हैं, मुझे तो यकीन हैं नहीं हो रहा, नोबिता. मैं सच के रहा हूँ, आओ, तुम खुद ही देख लो. आओ, अले, नोबिता, देले चलो, मैं चाथ कर रहे हूँ. देले चलो. हे, नोबिता, शिजूका, तुम दोनों कहा जा रहे हो? क्या सच-मुष, नोबिता, मैं भी आना चाहता हूँ. हलो, आंटी. हलो, आंटी. हलो, बेटा. डोरेबोन. हमें बताओ, मश्रूम्स कहाँ पर है? चलो, हम शरू हो जाएं. ये, ये, बताओ, हुझे, बतादा. हमें इस माउंटेन पर जाना है. अब तुम सर्थ पहनलो अपने अपने बैंबू कॉप्टर्स. वा, उच्छे, नोब बताओ. देखो, शिजूका, मुझे कितना बड़ा मश्रूम्स मिला. हे, नोब बताओ, देखो, यहाँ पर कितने बड़े मश्रूम्स है. शिजूका, आओ, बहाँ जाकर देखते हैं. अच्छे, ठीक है, जड़र मेले रुको तो सही. जल दिया. बढ़िया लगता है. आप लेना चाहेंगी? आट हाजार रुपए? यह तो बहुत वाजब दाम है, मेडम. आप खरीद लो. क्यूं नहीं? यह हैं तो बहुत ही सस्ते, पर मैंने किसे और दिन खरीदना चाहूंगी. चलती हूँ. वा, देखो मुझे कितना बड़ा मश्रूम मिला. यहाँ पर कितने सारे मश्रूम्स है. पर मेरा बासकर तो फुल हो गया है. देखो मैं कितने सारे मश्रूम्स ले आया हूँ. मेरे ख्याल से आज के लिए बहुत हो चुका. और मश्रूम्स के लिए हम यहां फिर दोबारा आ जाएंगे ठीक है मुझे लगता है कि हमें इन मश्रूम्स को ताजा ताजा टेस्ट कर लेना चाहिए अच्छा इडिया है एक दिन में तब तक मश्रूम्स खाऊंगी जब तक मैं उनसे उप ना जाऊं पर अगर कीमतें यूँ ही बढ़ती रही तो अरे शिजुका और बांकी सब अभी तक गए नहीं अरे ये क्या ये खुश्बू क्या ये मश्रूम्स की खुश्बू है ये खुश्बू तो उपर से आ रही है कहीं मैं सपना तो नहीं देख रही ये कैसे हो सकता है मुझे जल्दी से चल कर डिनर की तैयारी कर लेनी चाहिए मेरी खयाल से अब हम इसे खा सकते हैं वाँ मला गया क्या खुश्व हो है रंग भी बढ़िया है बहुत टेस्टी है अरे वाँ मज़ा आ गया तुम इकी जल्दी में मत खाऊ उनो पिता चोड़ो ना यार खाने भी दो ये अभी तयार नहीं हुए जियार अभी सब्र करो चलो अब वापस चलते हैं अब भी रहाँ चलो चलो ऐसा करते हैं घर चलकर मॉम को सप्राइज कर देते हैं चलो ठीक है इन्हें घर ले जाने में कितना मज़ा आएगा इतने सारे मश्रूम्स देखकर मेरी मॉम तो चौकर बेहोश हो जाएंगी बिग लाइट की मदद से हम फिर से अपनी ओरिजिनल साइज के हो जाएंगे अच्छा अँटी अब हम लोग घर जा रहे हैं अच्छा हम जा रहे हैं दोबारा आना तुम दोनों का शुक्रिया फिर मिलेंगे जर्मन करे आज आना डोडी मॉन क्या डाट में कोई मश्ली पकड़ी होगी आओ देखते हैं हे सुनियो हाँ हाई जियान हाई शिजूका तुम दोनों इस वक कहा पर जा रहे हो जरा इन्हे तो देखो अच्छा तो ये मामूली मश्रूम्स हैं हे बेवकूफ क्या ये तुम्हे मामूली क्वालिटी के लगते हैं हाँ मतलब ये अच्छी क्वालिटी के हैं हाँ बिल्कुल हम इन मश्रूम्स को मच्च उटा के माउंटेन से लाए हैं क्यों शिजूका ठीक हाना हाँ जियान तुम बिल्कुल ठीक है रहे हो फिर मिलते हैं सुनियो अच्छा तो हम चलते है चाहो तो एक लेलो सुनियो यकील नहीं होता मैं बहुत सालों से फिशिंग कर रहा हूँ पर इतनी सारी मच्छिया मैंने पहले कभी नहीं पकड़ी ये तो बहुत अच्छी बात है ये तो सब डोरे मौन का कमाल है अब मैं अपने दोस्तों के सामने सर उठा कर जा पाऊंगा हाँ डैज आउ मौन के लिए भी ले चलते हैं हाँ अच्छा एडिया है हमारे लिए भी अरे सुनती हो कहिए मौन डिनर का वक्त हो गया है अरे पर आप सब इस तरह से मुस्कुरा क्यों रहे है ये देखो ये सब क्या है मुझे तंग मत करो मैं बहुत बिजी हूँ ये ये तो ये मश्रूम और मचलिया अरे ये कैसे हो सकता है मौन मुझे चाहिए मश्रूम राइस और मश्रूम सूप ठीक है और मुझे पसंद है स्टीम मश्रूम्स ग्रिल्ड मश्रूम्स और ग्रिल्ड फिश ठीक है न नहीं ये नहीं हो सकता ये तो बिल्कुल एक सपना सा लगता है लेकिन ये सपना नहीं है मुझे तो यकीन ही नहीं होता ये बिल्कुल नहीं हो सकता अरे मैंने खुद इन मचलियों को पकला है नहीं नहीं आप इकनी सारी मचलिया पकड़ ही नहीं सकते तुम विश्वास तो करो इसमें उनका कोई दोश नहीं है हाँ बेलकुल